कि हैं यहां पर मतलब डिविडेंट जो था मतलब भाज डिवाईजर भाजर कोशेंट मतलब भागफल और जो रिवेंटर होता है उसका हिंदी पर मतलब होता है क्या शेश्वल ठीट है इन चार सीजों के बारे में हम लोगों ने प्रिवेस लेक्शर में डिसक्स किया था अब हम आगे लेक्शर पर डिसक्स करेंगे कि जो रिमेंटर आप निकाल रहे हैं तब हम एलजेब्रिक फॉर्म के जो डिवीजन होत है इसके सब्सक्राइब के बारे में हम आपको बताते हैं कि कैसे हम डिमेंडर इस्ते डिल्क्ली रिकाल जबते हैं महां लेजें हमें एक पोलिनॉमियल जा हुआ है इसकीर कि प्लस 3X इस्वाइर एक्स प्लस एक्स फ्लस वान किक अग़र रिसको डिवाइड करते हैं किसे डिवाइड करते हैं एक प्लस वन से एक्स प्लस वन से जब हम प्लिनॉमियल xq plus 3 x square plus 3 x plus 1 को x plus 1 से डिवाइड करते हैं उस case में remainder क्या आएगा ठीक है तो जहां से रिखेंगे कैसे हम remainder निकलते हैं बही और दो तरीके हैं यहां डिवीजन हम नहीं लगाना चाहते हैं विदाओ डिवीजन निकालना चाहें तो कैसे रिमेंडर निकलेगा यहां से देखेगा यह हमने क्या रिखा एक्स प्लस वन से डिवाइज करना है तो सबसे पहले हम डिवाइजर को क्या करते हैं यहां से एक्स की वैलेट आलेंगी ठेखा माइनस वन ठिक यहां से ओवालेट आ जाती है एक्स की ठीक हैं नवोग एक्स की वैल्यू अगर्व्ट करेगे यहां से देखेगा on putting the value of of x in कहा करदा? equation number 1 ठीक है? clear? equation number 1 में हमने put किया any polynomial में put किया x cube plus 3x square plus 3x plus 1 जब हम value put कर रहे होंगे तो बहुत ध्यान से आप value put करेंगे क्यों? तो क्यों value put करना हैं के लिए x is equal to minus 1 है minus 1 whole cube plus 3 minus 1 square plus 3 minus 1 and then plus 1 इतना clear वाप सब्सक्राइब लोगों? बहुत आसान सा है, कुछ है नहीं इसमें इसके बाग माइनस 1 का cube के अधा है नहीं? minus 1 plus 3 multiplied by minus 1 का इसके बहुत रहे है then 3 minus 1 की multiply minus 3 and plus 1 ठीक, फिए सब्सक्राइब लोगों? minus 1 plus 3 minus 3 plus 1 now, हम क्या देख रहा है? plus 3 minus 3 ठीक, minus 1 plus 1 and the remainder will be 0 कितना अगया? 0 तो सीरीस ही बात है यह जो आया है 0 वो क्या है? वो remainder क्या है remainder? इसका अनलब है जब हुम polynomial xq plus 3 x square plus 3 x plus 1 को x plus 1 से divide करेंगे तो मैं बाद जो remainder निकल के आएगा वो क्याएगा? जीर हुआएगा क्लियर हुआ इसनी बात ठीक अब आप कहेंगे सर इसको चेक कैसे करेंगे कि रिमेंट रिखेएगा चलिए हम डिविजन मेठड लगागा और क्या कर लेंगे? इसको चेक कर लेंगे इतना आप सभी लोग नोट कर लेंगे ओके? अब इसको चेक कर लगते है बसे रिमेंट रिखेएगा में चेक करने के जोगत नहीं है अब फिर भी चुकि अभी अमने लगा है फॉस्ट के रिमेंट रिखेएगा रिमेंट रिखेएगा की रिखेखिंग जरूरी है चलिए So when the polynomial xq plus 3x square plus 3x plus 1 is divided by x plus 1 then we are going to find what? remainder about it x x square say multiply x square and x cube multiplication x cube plus 1 plus x square plus to x square minus u minus u minus u x cube x cube cancel out of war 3x square say x square zaga 2x square 2x square 2x square 2x square 2x square 2x plus 1 multiplication 2x now cancel out of the data 3x minus 2x and after that plus 1 x plus 1 x plus 1 multiplied by plus 1 x plus 1 cancel ठीक आप देख रहे remainder कितना आ रहा है remainder आ रहा है remainder आ रहा है 0 शोलिए इसका अतलब जो remainder theorem हमने वहां रगाई थी वो बिलकुल सही थी समझ गया आप सभी लोग तो remainder theorem का use क्या है remainder theorem का use है कि without division हम किसी भी polynomial को किसी भी divisor से divide करके remainder जो आता है उसको directly डिकान सकते हैं अच्छा आप इसका all use है क्या यह पता बढ़ाने में कि यह जो है वो इसका factor है कि जब हम यह पता लगाना होगा कि यह जो divisor है यह polynomial का factor है कि नहीं हम को क्या करना पड़ता है हम को डिवाइड करना पड़ता है हम डिवाइड करते हैं जब polynomial से डिवाइड polynomial को डिवाइड करने पर remainder 0 आ जाता है हम कह सकते हैं कि यह जो है x plus 1 यह इस polynomial का factor है तो अगर हम remainder theorem लगा दे और directly remainder 0 निकाल ले अगर करते हैं factors की हम कहते हैं 15 का एक factor 5 है या नहीं यह आपको पता लगाना है तो आप क्या करते हैं आप 5 से 15 को डिवाइड करते हैं 5 थ्रीजा 15 क्या सब्सक्राइड जीरो जब remainder 0 आ जाता है तो हम कहते हैं यास 5 is a factor of 15 तो इसी तरीके से जब हम algebra में जाते हैं तो algebra में हम से पूछा जाता है प्रूब डारेट क्या कहा जाएगा प्रूब डारेट इस प्रूब इस प्लस बन इस अ फैक्टर ओ किस्टा प्यक्स एक्स प्रूब रिमेंडर ट्यूरम और रिमेंडर ट्यूरम से हम निकाल देंगे कि क्या x plus 1 is equal to 0 then x is equal to minus 1 ठिक x is equal to minus 1 की value जब हम इसमें रखेंगे इस polynomial में तो जो remainder निकल के आएगा वो क्याएगा 0 कि कैसे आए 0 मैं अभी आपको तुरन दता तुक्वा हम दो मिनट पहले remainder 0 निकल आएगा क्योंकि हम x is equal to minus 1 की value आएगा जाएगा जब क्या जिए प्रिमेंटर जीवाजाएगा तो हम कह सकते हैं यह एक स्प्लस 1 is a factor of x2 प्लस 3 x2 प्लस 3 x2 प्लस 3 x1 इतना समझ गए वह डाउट नहीं है ठीक है चलिए आपके बखते हैं ठीक है कि ए प्षट है छेश वेड़र check whether 7 plus 3X is a factor of 3X squared plus 7X ठीक यह प्लेशन आपको दिया है क्या कह रहा है कि 7 plus 3X 3X तो मैंने आपको क्या बताया जिसको चेक करना है उसको पहले हम को अपिकरेंगे और इसको बड़ाबर रखेंगी किसके शुनिके जिलो के फिर यहां से हम एक्स की वैलिए निकालेंगे क्या देगा माइस सेवन अपॉन आप्र डाल हम इस्सेलियु को पूट करेंगे थी च स्काइर प्लस जोटेने इनो एक्स में जो मिनचानी डाल पॉन प्रे समुआ होता इस्ट्री किसको और इनो से रोकशाव द्पान से नहना हूं ओ कि ना रहा है आपका रहा है जीडो कि ना रहा है जीडो जब यह जीडो आ जाएगा तो हम क्या कहेंगे हम यह कहेंगे कि यह जो फैक्ट आपका पूरा इतना जो से सब्सक्राइब और हमने कि यहां पर हमें जीडो जाप रहा है तो हम यह कह सेक्टे हैं तो इस लेक्शर में हम लोग इतना जितना हम लोग ने पढ़ा उसको अच्छा से करेंगे ठीक आप सभी अच्छा से इसको घर पे एक बार रेडी करेंगे त्यार करेंगे ओके आज के लेक्षर में इतना ही थैंक्यू एब्रिवाइब